देखिए, ये क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक टेलर है जो कि शर्ट पीसेस के लिए रोल से फैब्रिक काटता है और वो एक रोल से 10 पीस काटता है ऑफ इक्वल लेंथ, और उसकी जो स्पीड है, जो रेट ऑफ कटिंग की स्पीड है, वो 45 कट्स अ मिनट है। ठीक है, तो क्वेश्चन ये है कि how many rolls would be cut in 24 minutes. अगर टेलर को 24 मिनट्स दे दिया तो कितने रोल्स को वो काट सकता है। तो आइए इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व आउट करते हैं। देखिए, लेट्स से हमारे पास ये रोल है और इसमें वो क्या करता है कि 10 पीसेस काटता है, राइट। तो इसमें 10 पीसेस वो काटता है। तो 10 पीसेस को काटने के लिए एक रोल में से, ये हमारे पास एक रोल था, ठीक है, 10 पीसेस को काटने के लिए उसे कितने कट मारने पड़ेंगे? 9 कट्स मारने पड़ेंगे। ठीक है, 9 कट्स लगेंगे ताकि वो 10 पीसेस को काट पाए। ठीक है, और एक मिनट में, एक मिनट में वो कितने कट्स काट लेता है? 45 कट्स काट लेता है। तो जस्ट इन केस उसके पास अगर 24 मिनट्स हैं तो वो कितने कट्स लगा लेगा? 45 इंटू 24 इतने कट्स वो लगा लेगा। तो ये 24 मिनट्स में इतने कट्स वो लगा लेगा। अब हमने देखना है कि अगर वो 9 कट्स में एक रोल काटता है, ठीक है, तो एक कट में कितने रोल काटेगा? 1/9 रोल। ठीक है, हमारे पास टोटल कट्स कितने थे? इतने कट्स थे। तो 45 इंटू 24 कट्स में वो कितने रोल काट लेगा? हो जाएगा हमारा 45 इंटू 24 इंटू 1/9। ठीक है, तो हमारा आ जाएगा कितना? 5 into 24, 120 rolls. So 120 rolls will be the answer to this question. तो इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व आउट होगा। वेल, आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं। बड़ा ही सिंपल और बड़ा आसान सा क्वेश्चन है और कभी-कभी स्टूडेंट्स गलती कर देते हैं, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन को रखा कि product of all numbers in a dial of a telephone क्या होंगे। तो normally option A, option B and option C दिया हुआ है, लेकिन अगर हम कॉमन सेंस यूज करें तो हमारे पास वहां पे डायल ऑफ अ टेलीफोन में जीरो भी होता है। तो एनीथिंग जो कि प्रोडक्ट होगा जीरो से, तो रिजल्ट विल बी जीरो। तो हेंस फोर्थ यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन जो आंसर होगा वो होगा डी नन, बिकॉज तो जब भी आप मल्टीप्लाई करोगे तो वहां पे आपको जीरो से भी मल्टीप्लीकेशन होगा, तो anything multiplied by zero will always result in zero, and this is the reason कि डी हमारा ऑप्शन है। ठीक है।